आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का जो आपका सीबीएसई का सैंपल पेपर लॉन्च हुआ है क्लास टेंथ का, आज हम क्वेश्चन नंबर इलेवन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है if two tangents inclined at an angle of 60 degree are drawn to a circle of radius 3 centimeter, then the length of the each tangent is equal to, यहाँ पर आपको एक सर्कल गिवन है जिसकी रेडियस है थ्री सेंटीमीटर। यहाँ पर मैंने रेडियस ड्रॉ कर लिया, ये आपकी थ्री सेंटीमीटर। और यहाँ पर आपको ये बोला गया है कि यहाँ पर आपके दो टेंजेंट्स हैं जो इंक्लाइन करते हैं एक एंगल पर, वो है आपका सिक्सटी डिग्री। और यहाँ पर आपको इस टेंजेंट की लेंथ बतानी है। मान लेते हैं इस वाले जो आपका टेंजेंट है इसकी लेंथ मान लेते हैं पी ए। तो फिर यहाँ पर से जो आपकी पी ए की लेंथ होगी वो आपको यहाँ पर फाइंड करनी है, यानी कि लेंथ ऑफ टेंजेंट ये आपको यहाँ पर फाइंड करना है। तो फिर यहाँ पर से अगर यहाँ पर बीच में से लाइन भेजी जाए तो फिर ये वाला एंगल आपका बाइसेक्ट हो जाएगा, ये वाला एंगल हो जाएगा आपका थर्टी डिग्री का। तो फिर यहाँ पर से ये एंगल होगा आपका थर्टी डिग्री का। यहाँ पर आप जानते हैं ये एंगल होता है आपका नाइन्टी डिग्री का। यहाँ पर आप पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके यहाँ पर आप इसकी लेंथ निकाल सकते हैं। ये आप, ये हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर, ये हो जाएगा आपका बेस। तो फिर यहाँ पर से टेन थर्टी डिग्री का यूज कर कर हम यहाँ पर थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर और ये हो जाएगा आपका बेस। तो फिर परपेंडिकुलर है आपका थ्री सेंटीमीटर और बेस हो जाएगा आपका पी ए, यानी कि टेंजेंट की लेंथ। टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है one by root three is equal to three by P A. यहाँ पर से पी ए की आपकी लेंथ क्या आ जाएगी, three under root three centimetre. तो फिर यहाँ पर आपको लेंथ मिल गई इसकी, ये आ गई आपकी three under root three centimetre. उम्मीद करता हूँ आपसे वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। यहाँ पर से आपको एक लाइन भेजनी थी जो इसके बाइसेक्टर होगी, तो फिर ये, ये वाला एंगल हो जाएगा आपका थर्टी डिग्री का, ये वाला एंगल आपका ऑलरेडी नाइन्टी डिग्री का ही है। तो फिर यहाँ पर से जब आप टेन थर्टी डिग्री का यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको परपेंडिकुलर निकालना है और आपको बेस गिवन है और आपको एंगल भी गिवन है, तो फिर टेन थर्टी डिग्री का यूज़ करके यहाँ पर आपको three under root three answer मिल जाएगा। तो फिर उम्मीद करता हूँ आपसे वाला क्वेश्चन समझ में आएगा। समझ में आएगा तो इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जैसे दबा देना। चलिए मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।